कक्षा छह के बच्चे, मेरे गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। गणित की कक्षा में आज हम पाठ ले रहे हैं अपनी संख्याओं की जानकारी। इस पाठ के अंतर्गत आज हम बात करेंगे रोमन संख्यांकों की। रोमन संख्यांक यानी रोमन विधि से हम गिनती कैसे लिखते हैं, इसमें एक से दस तक की संख्याएँ आपके सामने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस। यह हिंदू अरबिक तरीका है, यानी जिस तरीके का आप प्रयोग करते हैं, ये इस तरीके की शुरुआत भारत में हुई थी, वहाँ से अरब होते हुए यह पश्चिमी देशों में गया था, इसलिए उन्होंने इसे हिंदू अरबिक कहा। और यह इसका रोमन तरीका है, यानी एक को इस प्रकार लिखते हैं, दो को इस तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ और दस। यह तरीका आपको, यह संकेत आपको रोमन के संकेत याद ही करने पड़ेंगे, इनको आप याद कर लीजिएगा और इसके लिखने का तरीका सीख लीजिएगा। अब हम जैसे पचास लिखते हैं, पचास को हम लिखते हैं कैपिटल एल के रूप में, सौ को लिखते हैं कैपिटल सी के रूप में, पाँच सौ को कैपिटल डी के रूप में और एक हज़ार को कैपिटल एम के रूप में। अब इसके बीच की संख्या कैसे लिखी जाए, ये जैसे हमें इक्कीस लिखना है, पचपन लिखना है, पैंसठ लिखना है, इस प्रकार के संकेत किस प्रकार लिखे जाते हैं, इसके भी कुछ रोमन में भी कुछ नियम है, उस नियमों पर हम एक एक करके अब चर्चा करेंगे। पहला नियम है, यदि किसी संकेत की पुनरावृत्ति होती है तो जितनी बार वह आता है उसका मान उतनी बार जोड़ दिया जाता है। जैसे कि हमने यहाँ तीन डंडे लिए हैं, एक दो तीन, इसको एक को हम एक से निरूपित करते हैं तो एक दो और तीन, यानी एक की पुनरावृत्ति तीन बार हुई है तो इसका अर्थ है कि यह तीन है। अगर हम एक्स एक्स, जैसे एक एक्स दस को निरूपित करता है और एक्स दो बार आया है, दस धन दस, यह बीस को निरूपित करेगा। अब इसका भी नियम है कि कोई भी संकेत तीन से अधिक बार नहीं आ सकता। जैसे ये तीन हमने लिखा था, अब इसमें चार इस प्रकार नहीं लिखा जाएगा, यानी चार सीधी रेखाएँ नहीं लिखी जाएँगी। कोई भी संकेत तीन से अधिक बार नहीं आता है। और इसमें भी जो पांच को निरूपित करता है, एल जो पचास को निरूपित करता है और डी जो कि सौ को निरूपित करता है, इनकी पुनरावृत्ति नहीं होती। यानी दो बार भी या दो बार एल या दो बार डी, यानी दो बार पांच, दो बार पचास और दो बार पांच सौ नहीं आएगा। यह यह क्रमशः पांच, पचास और पांच सौ को निरूपित करते हैं, तो ये यह कभी भी दो बार नहीं आएंगे। अब तीसरा नियम इसका है, यदि कोई छोटे मान वाला संकेत बड़े मान वाले संकेत के दाईं ओर आता है तो बड़े मान में छोटे मान को जोड़ देते हैं। इसको भी, इस नियम को भी आप उदाहरण से स्पष्ट समझेंगे। जैसे कि हमने ये लिखा, यह कैपिटल बी जो कि पांच को निरूपित करता है, इसके आगे हमने दो सीधी रेखाएं खींची, इसका अर्थ दो है। अब यह दो इस पांच के दाईं ओर है, तो दो पांच के दाईं ओर है तो इसको हम जोड़ देंगे, यानी पांच धन दो जो कि सात होगा। इसी प्रकार हमने लिखा एक्स और भी, एक्स दस को निरूपित करता है और इसके दाईं ओर भी यानी पांच आया है, दस के बाद पांच आया है तो इसको भी जोड़ देंगे हम, दस धन पांच बराबर पंद्रह। इसी प्रकार हमने लिखा जैसे एल एक्स एक्स एल पचास को निरूपित करता है, यह दो दस और दस ये बीस को निरूपित करेगा, तो एल में इस बीस को हम जोड़ देंगे जो कि सत्तर आएगा, यानी सत्तर को इस प्रकार लिखा जाएगा, सत्तर सात और पंद्रह को इस प्रकार भी इस प्रकार ही लिखा जाएगा। अब यह हमने बात की थी दाईं ओर की, अब हम आते हैं बाईं ओर का यदि मान लिखेंगे तो उसका नियम क्या है। यदि छोटे मान वाला कोई संकेत बड़े मान वाले किसी संकेत के बाईं ओर आता है तो बड़े मान से छोटे मान को घटा लिया जाता है।
इसको भी आप एक उदाहरण से समझेंगे। हमने भी हमने कहा था दाईं ओर में जोड़ते हैं और बाईं ओर में घटाते हैं। बड़ा मान यह पाँच को निरूपित करता है, इसके बाईं ओर हमने एक को निरूपित किया है तो पाँच में से अब एक घट जाएगा, जो कि चार आएगा। इसी प्रकार यह एल पचास को निरूपित करता है, यह एक्स दस को निरूपित करता है, लेकिन यह दस पचास के बाईं ओर है तो पचास में से दस घटेगा तो चालीस आएगा। इसी प्रकार यह सी सौ को निरूपित करता है, यह एक्स दस को निरूपित करता है, लेकिन ये इसके बाईं ओर है तो सौ में से दस घटेगा जो नब्बे आएगा। अब जो संकेत है भी एल और डी, यानी कि पाँच, पचास और पांच सौ, जो कभी भी बाईं ओर नहीं लिखे जाते हैं, बड़े मान के बाईं ओर कभी भी यह नहीं लिखे जाते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं भी एल और डी, यानी कि पचास, यानी पांच, पचास और पांच सौ, पांच, पचास और पांच सौ को कभी भी घटाया नहीं जाता है। अब हम कुछ गिनती लिखने का प्रयास हम करेंगे इन नियमों को ध्यान में रखते हुए। जैसे हमने लिखा बीस लिखना है तो हमने कहा था कि दो बार संख्या अगर आ गई तो इसका अर्थ दोनों को जोड़ते हैं, दस और दस दो बार आया तो बीस हो गया, दस और दस दस तीस बार आया तो तीस हो गया। लेकिन अब दस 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 को हम चार बार नहीं लिखते हैं, क्योंकि तीन अधिकतम बार लिखा जाएगा, कोई भी संकेत को तीन बार से ऊपर नहीं लिखा जाता है। अब चालीस कैसे लिखेंगे, जो एल पचास को निरूपित करता है, इसके बाईं ओर एक्स से लिख लिया तो पचास ऋण दस जो चालीस हो गया, नहीं पचास लिखा उसके बाईं ओर हमने दस लिख दिया तो ये चालीस हो गया। एल जो पचास को निरूपित करता है, अब साठ ही लिखना है। अब इसके हम दाईं ओर लिख देंगे, पचास और दस साठ ही, इसी प्रकार सत्तर, इसी प्रकार अस्सी। अब नब्बे लिखने के लिए सौ सी को निरूपित करता है, इसके बाईं ओर एक्स लिख दिया, यानी सौ में से दस घटा तो नब्बे आया, और सी सौ को निरूपित करता है। अब इसमें कुछ अभ्यास कार्य भी हम करेंगे, पहले आपको बताएंगे फिर आपको देंगे। जैसे हमें अड़सठ और सतानबे लिखना है तो हम रोमन पद्धति में किस प्रकार लिखेंगे। पहली संख्या हमने लिखी अड़सठ, अड़सठ या साठ ही धन आठ हम कहेंगे। अब साठ ही कैसे लिखा जाता है, ऊपर आपको बताया गया था, पहले पचास उसके दाईं ओर फिर दस, यानी एल एक्स लिखा तो साठ ही हो गया। अब आठ लिखना है, पांच छह सात और आठ, यानी साठ ही में आठ जोड़ा तो अड़सठ हम इस प्रकार लिखेंगे। छियानबे, अब छियानबे सौ के नजदीक की संख्या है, यानी कि नब्बे को हम जिस प्रकार लिखते हैं, नब्बे को हम लिखते हैं एक्स सी, क्योंकि यह सी सौ को निरूपित करता है, इसके बाईं ओर एक्स, तो ये नब्बे को निरूपित करेगा। बाईं ओर से हम संख्या घटाते हैं, सौ में से दस घटेगा तो नब्बे होगा। अब छियानबे बनाना है हमको, तो इसमें पांच और एक यानी छह और लिखेंगे, तो एक्स सी भी आई इस प्रकार लिखें तो यह छियानबे को निरूपित करेगा। अब आपके लिए कुछ कार्य है, आपको रोमन पद्धति में लिखना है चौहत्तर और चौरासी को। इस कार्य को आप घर में स्वयं करेंगे और मेरा यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।